सन 2153 तक धर्ती पर इंसानों की आबादी बढ़कर 2400 करोड के पार पहुंच चुकी थी जिससे खाना पानी और ऐसे ही जरूरी संसाधनों की अत्यधिक किल्लत होने लगी थी इसके समधान के लिए वैग्यानिकों ने प्रित्वी जैसे ही किसी और ग्रह की खोज शुरू कर दी उनकी ये खोज उन्हें टेनिस नाम के एक जीवन दाई ग्रह तक ले आई लेकिन सन 274 आते आते प्रित्वी पर संसाधनों की किल्लत इतनी बढ़ गई थी कि दुनिया में जरूरी संसाधनों के लिए युद्ध शुरू हो गया और जब ये युद्ध अपनी चरम सीमा तक पहुँच गया तब व्यग्यानिकों ने इलीसियम स्पेशिप को लौँच किया इलीसियम एक विशाल का स्पेशिप थी जो प्रित्वी से 60,000 इंसानों को लेकर टैनिस ग्रह पर बस्ती बसाने के मकसद से निकली थी इस स्पेशिप को टैनिस ग्रह तक पहुचने में 123 साल लगने वाले थे इस वज़ा से सारे अंतरिक शियात्रियों को हाइपर स्लिपिंग पॉड में सुला कर ले जाया जा रहा था ताकि पूरे सफर के दौरान उनकी उम्र ना बढ़े इस दौरान स्पेशिप की देखभाल के लिए स्पेशिप में 50 से भी ज़ादा फ्लाइट टीम्स मौझूद थी हर टीम में एक लेफटिनेंट और दो कॉर्परल मौझूद थे उन फलाइट टीम्स मेंसे पहली टीम दो साल तक जागकर स्पेशिप को संभालने वाली थी फिर दो साल बाद पहली टीम दूसरी टीम को जगाकर खुद अपने स्लिपिंग पॉड में सो जाएगी उसके बाद अगले दो साल तक दूसरी टीम स्पेशिप को संभालेगी और दो साल बाद वो तीसरी टीम को जगा कर खुद स्लिपिंग पॉड में सो जाएगी टैनिस ग्रह पर पहुँचने तक उनकी शिफ्ट ऐसे ही चलने वाली थी इलीसियम को लाँच हुए साथ साल बीच चुके थे उस वक्त स्पेशिप की देखभाल करने की जिम्मेदारी चौथी टीम की थी एक दिन उनके पास पृत्वी से एक मैसेज आया नजाने उस मैसेज में ऐसा क्या था जिसे सुनकर वे तीनों अंदर तक काम उठे ऐसे ही समय बीचता रहा उस लंबी यात्रा के दौरान एक दिन स्लीपिंग पॉड में सो रहा एक आदमी अचानक नेंद से जाग उठा वो आदमी खुद को उस बंद पॉड में पाकर घबरा गया और चीखने चिलाने लगा उसने किसी तरह खुद को स्लीपिंग पॉड से आजाद किया और बाहर निकलाया उस आदमी की यादाश्त धुंदली पड़ चुकी थी उसे अपना नाम तक याद नहीं था हलंकि उसे ये बात याद थी कि वो स्पेशिप के फ्लाइट टीम का मेंबर था और साथ ही उसे अपनी ट्रेनिंग भी याद थी लेकिन उसे उसका मिशन याद नहीं था इतने मही अचानक वहां की बिजली गुल हो गई लेकिन उस आदमी को वहां पर एक ग्लो स्टिक मिल गई उसकी रोशनी में उसने अपने स्लिपिंग पॉड पर एक नजर डाली उसके पॉड पर उसका नाम कॉर्पुरल बावर लिखा था उसी पल उसका ध्यान अपने हाथ पर बने एक टैटू पर गया जिसमें लिखे सीरियल नंबर से उसे पता चला कि वो स्पेशिप के पांचवे फ्लाइट टीम का मेंबर था उसने देखा कि कमरे में दो और स्लिपिंग पॉड थे जिसमें से एक पर कॉर्पुरल कूपर नाम लिखा हुआ था लेकिन कूपर अपने पॉड से गायब था वहीं दूसरे पॉड में एक आदमी सो रहा था उसके पॉड पर लेफटेनेंट पेटन लिखा हुआ था उसी कमरे में बावर को कम्प्यूटर डेस्क पर शिप का नाम इलिसियम लिखा हुआ दिखा वहीं उसे उसके नाम का एक लॉकर भी मिला उसने जब उस लॉकर को खोला तो उसमें उसके कपड़े और एक लड़की की तस्वीर रखी थी साथ ही वहाँ ये इंस्ट्रक्शन भी लिखी थी कि जादा समय तक हाइपर स्लीप में होने की वज़ा से याददाश्त चली जाती है लेकिन धीरे धीरे याददाश्त वापिस भी आ जाती है उसे पढ़ने के बाद बावर ने जट से अपने कपड़े पहन लिये उसके बाद उसने कमरे के एक्जिट डोर को खोलने की कोशिश की लेकिन बिजली न होने की वज़ा से वो आटोमेटिक डोर खुल नहीं पाया खुद को वहाँ कैद पाकर बावर काफी जादा परेशान हो चुका था उसने लेफटिनेंट को जगाने के लिए उसकी स्लिपिंग पॉड को खोलने का स्विच गुमाया लेकिन बिना बिजली वो भी खुल नहीं पाया कुछी देर बाद स्पेशिप की बिजली अपने आप ही लोट आई उसी पल स्पेशिप ऐसे हिलने लगी मानो उसमें भुकम पा गया हो बिजली आते ही लेफटिनेंट पेटन का स्लिपिंग पॉड भी खुल गया कुछी पलों में बिजली फिर से गुल हो गई तब तक पेटन अपने स्लिपिंग पॉड से बाहर आ चुका था बावर की तरह उसकी यादाश्त भी धुंदली पड़ चुकी थी इस पर बावर ने उसे याद दिलाते हुए कहा इस वक्त हम लोग इलिसियम स्पेशिप में हैं और हम शिप के फ्लाइट टीम 5 के मेंबर हैं मुझे लगता है हमें पृत्वी से निकले 8 साल हो चुके हैं यानि कि अब शिप पर काम करने की बारी हमारी है इसलिए कम्प्यूटर ने हमें जगा दिया है हलंकि हमें जगाने की जिम्मेदारी टीम 4 की थी लेकिन उनका कुछ पता नहीं है ये सुनते ही पेटन ने भी अपने कपड़े पहन लिये उसी पल पेटन को याद आया कि वहाँ एक दर्वाजे की पीछे शिप का कंट्रोल रूम है जहां से वे लोग शिप को कंट्रोल कर सकते हैं लेकिन बद किस्मती से कंट्रोल रूम का दर्वाजा भी लोग था ये देखवे दोनों कम्प्यूटर की ओर आ गए और कम्प्यूटर को एमरजंसी पावर जनेरेटर की मदद से स्टार्ट कर दिया फिर उन्होंने स्पेशिप की बाकी फ्लाइट टीमस से संपर्क करने की कोशिश की लेकिन उन्हें किसी का भी जवाब नहीं आया इसी दोरान उनका ध्यान वेंटिलेशन की ओर गया पेटन ने सुझाव दिया कि उन्हें वेंटिलेशन में जाना चाहिए शायद वहाँ से उन्हें बाहर निकलने का कोई रास्ता मिल जाए ये सुनकर बावर तुरंत वेंटिलेशन में घुस गया वो वेंटिलेशन में फैले धेर सारे ट्यूब्स के बीच सरकता हुआ आगे बढ़ने लगा इस दुरान पेटन उसे ट्रांस्मीटर के जरिये जरूरी इंस्ट्रक्शन्स देता जा रहा था इसी बीच एक बार फिर स्पेशिप में बिजली लौट आई और स्पेशिप फिर से थर्थराने लगा उसी पल बावर को याद आया कि स्पेशिप के न्यूकलियर रियक्टर में गडबड़ी की वज़ा से ही बिजली की समस्या हो रही थी और वो ये सब इसलिए जानता था क्यूंकि वो स्पेशिप का मेकैनिकल इंजिनियर भी था बावर ने ट्रांस्मीटर पर पेटन से कहा कि ये समस्या ठीक करने के लिए उन्हें रियक्टर को रिसेट करना होगा अब वेंटिलेशन में ट्यूब्स इतनी जादा घनी हो गई थी कि वहाँ बावर का दम घुटने लगा लेकिन बावर किसी तरह खुद को संभालता हुआ आगे बढ़ता रहा तब ही एक जगा पर आकर वो अचानक सिर्क के बल नीचे एक जाली पर गिर पड़ा उसकी गरदन तूटने से बाल बाल बच गई उसने जब आसपास अपनी नजरें दोडाई तो देखा कि वहाँ उसके साथ एक लाश भी लटक रही थी वो लाश उसी कूपर की थी जो अपने सलिपिंग पॉड से गायब था अपने स्लिपिंग पॉड से बाहर आने के बाद कूपर ने भी बावर की तरह वेंटिलेशन से बाहर निकलने की कोशिश की थी लेकिन वहां सिर के बल किरने से उसकी करदन तूट गई थी और वो मारा गया था उसे देख डर के मारे बावर ने जठ से वो जाली खोल दी जिससे वो सीधा स्पेशिप के स्टोर रूम में जा गिरा नीचे गिरने की वज़ा से उसके ट्रांस्मेटर में कुछ खराबी आ गई जिससे उसका पेटन से संपर्क तूट गया बावर जब उस स्टोरून से निकल कर स्पेशिप के कॉरिडॉर में आया तो उसने देखा कि बाहर चारों और घुप सननाटा पसरा हुआ था बावर इस उमीद में आगे बढ़ने लगा कि शायद आगे उसे फ्लाइट टीम का कोई मेंबर मिल जाए तब ही अचानक उसे वहां एक लड़की दिखी जो एक रौड की मदद से किसी दरवाजे को तोड़ने की कोशिश कर रही थी वो लड़की बावर की भनक पाते ही वहां से भागने लगी बावर भी अपनी पूरी तेजी के साथ उसका पीछा करने लगा कुछ दूर जाते ही बावर ने देखा कि वो लड़की अंधेरे में रास्ते के बीचों बीच रुक गई है बावर ने उसके पास जाकर जैसे ही अपने टॉर्च की रोशनी उसकी ओर की तो देखा कि वो लड़की नहीं थी बलकि वहां किसी की बुरी तरह कटी हुई लाश लटक रही थी उसे देख डर के मारे बावर के हाथ पैर ठंडे पड़ गए वो कुछ भी समझ बाता उससे पहले ही उस लड़की ने उस पर हमला कर दिया और उसकी गर्दन पर खंजर रख दिया तब ही बावर को अपने पीछे से आती कोई आहट सुनाई दी उसने जब मुड़कर पीछे देखा तो एक नीली रोशनी उसकी ही ओर बढ़ रही थी इतने मेही वो लड़की वहां से गायब हो गई बावर तुरंत उट खड़ा हुआ उसने देखा कि वो नीली रोशनी आगे और पीछे दोनों तरफ से उसके करीब आती जा रही थी और अब तो वहां किसी जानवर जैसी गुर्राने की आवाजें भी गुंजने लगी थी इतने मेही किसी ने एक जटके से वहां लटकी लाश को उपर खिंच लिया और किसी वहशी जानवर की तरह उसे नोच नोच कर खाने लगा बावर डर के मारे अपनी पूरी तेजी के साथ वहां से भागा और वापस उसी स्टोर रूम में आकर छुप गया अगले ही पल वो नीली रोशनी तेजी से उसके सामने से गुजरी बावर ने हिम्मत जुटा कर जब बाहर जांक कर देखा तो अपने सामने एक भयानक प्राणी को देखकर उसकी सांसे तक थर रा उठी उस प्राणी के हाथों में एक भाला था वो नीली रोशनी उसके भाले की नोक से ही आ रही थी तभी बावर ने उसे स्टोरूम की ही ओर आते देखा धर के मारे बावर उसी वेंटिलेशन में जाकर छुप गया जहां से वो बाहर निकला था लेकिन दुरभाग्य से उसी वक्त उसके ट्रांस्मेटर ने काम करना शुरू कर दिया और उससे पेटन की आवाज आई बावर ने फॉरन उस आवाज को दबा दिया लेकिन तब तक उस प्राणी को बावर की भनक लग चुकी थी वो अपने भाले से वेंटिलेशन पर अंधा धुन्ध हमले करने लगा खुश किसमती से उसे बावर की जगा कूपर की लाश मिल गई और वो उसे लेकर भाग गया बावर ने उसी वक्त पेटन को भी उन खुंखार प्राणियों के बारे में बताया जिसे सुनकर पेटन भी हैरान रह गया इनी बातों के बीच पेटन को याद आया कि वे 60,000 पैसेंजर्स को लेकर टैनिस ग्रह पर बस्ती बसाने के मिशन पर निकले थे पेटन की बात सुनते ही बावर को भी पुरानी कुछ बातें याद आने लगी उसे वो लड़की भी याद आई जिसकी फोटो उसे उसके लौकर में मिली थी वो लड़की बावर की पतनी थी साथी उसे ये भी याद आया कि इस मिशन में उन सब के परिवार भी उनके साथ आने वाले थे उसने पेटन से कहा कि इस से पहले की वे खुंखार प्रानी उनके परिवार तक पहुंचे उन्हें जल्द से जल्द अपने परिवार को ढूंड कर उनकी सुरक्षा करनी होगी ये सुनकर पेटन ने बावर को समझाया ये एक विशाल स्पेशिप है और हमें तो याद भी नहीं कि हमारे परिवार इस वक्त कहा है इसलिए हमें पहले स्पेशिप को ठीक करने के बारे में सोचना चाहिए अगर स्पेशिप ठीक हो गई तो हम कंट्रोल रूम में मौझूद कम्प्यूटर की मदद से अपने परिवार को ढूंड सकते हैं बावर पेटन की इस बात से राजी हो गया वो हिम्मत जुटाकर वेंटिलेशन से बाहर निकलाया उसने आसपास उन प्राणियों के ना होने की तसली की और कोरिडॉर में आगे बढ़ गया आगे जाकर उसे एक सेक्योरिटी लॉकर में एक सूपर सोनिक गन मिल गई उस गन को अपने हाथ में पहन कर बावर कोरिडॉर में आगे बढ़ गया इस दुरान पेटन कम्प्यूटर की मदद से उसे स्पेशिप के नुकलियर रियक्टर तक पहुँचने का रास्ता बता रहा था ताकि बावर रियक्टर को रिसेट करके स्पेशिप को ठीक कर सके बावर अभी थोड़ा आगे गया ही था कि तभी उसके हाथ पैर कांपने लगे ये देख अचानक उसके दिमाग में पेंडोरम शब्द आया हलंकि उसे याद नहीं आ रहा था कि पैंडोरम का मतलब क्या है उसने जब पेटन से पैंडोरम के बारे में पूछा तो पैंडोरम शब्द सुनकर पेटन के चहरे से हवाईयां ही उड़ गई पेटन ने बावर को एक कहानी सुनाई एक बार पांच हजार लोगों को एडन नाम की एक अंतरिक्ष मिशन पर भीजा गया था उस मिशन में एक क्रू मेंबर ने अपना दिमागी संतुलन खो दिया उसे लगने लगा था कि उनकी स्पेशिप श्रापित है इस सोच ने उसे पागल कर दिया अपने पागल पन में उस क्रू मेंबर ने अपने साथ साथ स्लीपिंग पॉड में सो रहे सारे पांच हजार लोगों को अंतरिक्ष में लाँच कर दिया जिससे वे सारे लोग मारे गए डॉक्टर्ज ने उसके पागल पन को पेंडोरम नाम दिया पेंडोरम एक दिमागी बीमारी है जो अंतरिक्ष में लंबे समय तक यात्रा करने वाले अंतरिक्ष यात्रियों को होती है पेंडोरम के शुरुआती लक्षणों में मरीज की यादाश्त कमजोर हो जाती है फिर उसके हाथ पैर कांपने लगते हैं उसके नाक से खून बेहने लगता है साथ ही उसे हैलूसिनेशन भी होते हैं उस वक्त अगर किसी बात से उसे कोई सद्मा पहुँचे तो पेंडोरम उस पर पूरी तरह से हावी हो जाता है और वो पूरी तरह से पागल हो जाता है इस कहानी ने बावर के भी रॉंक्टे खड़े कर दिये थे उसने पेटन से अपने हाथ कामपने वाली बात छुपाना ही बहतर समझा आगे बढ़ते हुए बावर जैसे ही शिप की उपरी मन्जिल पर पहुंचा तभी उन खुंखार प्राणियों को बावर की भनक लग गई और वो मौत बनकर उसके पीछे पढ़ गए उनसे बचकर भागते हुए बावर का पैर एक रसी में फस गया जिससे बावर नीचे गिरकर उस रसी से लटक गया उस जड़के से बावर का ट्रांस्मीटर फिर से खराब हो गया जिससे उसका पेटन से संपर्क तूट गया इतने मेही वे प्राणी बावर की रसी को ऊपर खीचने लगे बावर बस उनके हाथ लगने ही वाला था कि तभी एन मौके पर एक आदमी ने बावर की रसी काट कर उसकी जान बचा ली और उसे एक सुरक्षित कमरे में ले आया उस आदमी का नाम मैन था और वो वियतनाम से था मैन बावर से वियतनमीज भाषा में कुछ बड़बडाने लगा लेकिन बावर को उसकी भाषा समझ नहीं आई इसी दुरान बावर मैन के हाथ का टैटू देख समझ गया कि वो एगरिकल्चर टीम से था बावर ने अपनी जान बचाने के लिए मैन का शुक्रियादा किया और फिर से रियक्टर रूम की तरफ जाने लगा आगे चलकर बावर कंटेनर से भरे एक विशाल कमरे में पहुँच गया तभी अचानक उसी लड़की ने फिर से बावर पर हमला कर दिया जिससे शुरुआत में बावर का पाला पड़ा था लेकिन इस बार मैन ने वहां आकर बावर को बचा लिया अगले ही पल मैन और उस लड़की के बीच घमासान युद होने लगा लेकिन तभी बावर ने हवा में फायर करके उनकी लड़ाई रोक दी और उनसे कहा अगर हमें जिन्दा रहना है तो हमें मिलकर काम करना होगा हमें जल्द से जल्द स्पेशिप के रियक्टर को रिसेट करके स्पेशिप को ठीक करना होगा इस पर वो लड़की राजी हो गई और बावर और मैन के साथ रियक्टर की तलाश में निकल पड़ी रास्ते में उस लड़की ने बताया कि उसका नाम नाडिया है और वो एक बायोलजिस्ट है वो लगबग छे महीने पहले अपने स्लिपिंग पॉड से जागी थी और छे महीनों से अपने लैब में पल रहे कीडे खाकर जिन्दा थी हालंकि उसे अब तक पता नहीं था कि वे खुखार प्राणी कौन है और वे इस स्पेशिप पर कैसे पहुँचे वो बस किसी तरह उनसे बचकर रह रही थी आगे चलकर उन्हें एक चेमबर मिला जहां कई सारे स्लिपिंग पॉड्स मौझूद थे लेकिन उनमें से जादतर स्लिपिंग पॉड्स खाली थे नाडिया ने बावर को बताया कि ये चेमबर उन प्राणियों का हंटिंग जोन है वे प्राणी यहां आकर स्लिपिंग पॉड्स से निकलने वाले लोगों का शिकार करते हैं इसलिए उन्हें यहां से जल्दी निकलना चाहिए ये बताकर नाडिया जल्दी उन दोनों को वहां से ले जाने लगी लेकिन तभी मैन को वहां उन प्राणियों के होने का एहसास हुआ वो सतर्क होकर वहीं जम गया नाडिया उसे छोड़कर बावर को लेकर वहां से भागी रही थी कि तभी उनके नीचे का जाली नुमा फर्ष तूट गया जिससे वे दोनों एक कीचर से भरे गढ़े में जागी रे उन्होंने जब ग्लो स्टिक जलाकर अपने आसपास नजरें दोड़ाई तो वहां उन्हें एक भयानक मनजर नजर आया वो गढ़ा सड़ी गली इनसानी लाशों से भरा पड़ा था असल में वे प्राणी इनसानों को खाकर उनकी हड़ियां वहां फेंक देते थे बावर और नाडिया उस गड़े से निकल पाते उससे पहले ही एक प्राणी उन्हें ढूड़ता हुआ वहां आधम का हलनकी उन प्राणियों की नजर कमजोर थी पर उनकी सुनने और सूंगने की शक्ती काफी तेज थी उसे देखवे दोनों उस कीचड में ही छुपे रहे जिस कारण उस प्राणी को उनकी गंद नहीं मिल पाई और वो वहां से चला गया उसके जाते ही बावर तुरंत कीचड से बाहर निकल आया वो नाडिया को भी कीचड से बाहर निकाल ही रहा था कि तभी वहां छुपकर घात लगाए उस प्राणी ने उन दोनों पर हमला कर दिया वो उन दोनों को मारने ही वाला था कि इतने मेही मैन वहां आ गया और उसने उस प्राणी के सिर पर अपना खंजर घोंप दिया उसके बाद बावर, नाडिया और मैन तीनों ने मिलकर उस प्राणी पर खंजर घोंप घोंप कर उसे मौत के घाट उतार दिया पर तभी उस प्राणी के और भी साथी वहां आ गए लेकिन वे प्राणी उन तीनों को छोड़ अपने ही मरे हुए साथी पर तूट पड़े और उसे खाने लगे इसी बीच मौका पाकर नाडिया मैन और बावर वहां से भाग निकले वे लोग एक सुरंग से होते हुए दूसरे चेमबर में पहुँच गए वहां पहुँच कर उन्होंने अभी राहत की सांस ली ही थी कि तभी उन्हें उस चेमबर के उपर एक आदमी नजर आया उसी देखवे लोग सतर्क हो गए लेकिन उस आदमी ने कहा डरो मत तुम लोग यहां सुरक्षित हो क्या तुम मुझे बताओगे कि तुम लोग कहां जा रहे हो इस पर बावर ने उसे बताया कि उन्हें स्पेशिप के न्यूकलियर रियक्टर की तलाश है ये सुनकर उस आदमी ने कहा मैं तुमें रियक्टर की लोकेशन बता सकता हूँ लेकिन वहां जाने से पहले तुमें कुछ खा लेना चाहिए मैं एक शेफ हूँ मैं अभी तुम लोगों के लिए कुछ खाने का बंदोबस्त करता हूँ ये कहकर शेफ ने उस चेमबर की दिवारों पर लगी काई से उन्हें सूप बना कर दिया जिसे पीते हुए वे तीनों वहां आराम करने लगे इसी दुरान बावर ने नाडिया से पूछा कि आखिर वे प्राणी स्पेशिप में आए कहां से होंगे क्या वे लोग एलियन्स हो सकते हैं इस पर नाडिया ने कहा मुझे लगता है वे एलियन्स नहीं बलकी वे इसी स्पेशिप के पैसेंजर्स हैं दरसल हाइपर स्लीप में रहने के बाद हमें फीडिंग ट्यूब्स के जरीए एक सिंथेटिक एंजाइम भी दिया जा रहा था ये एंजाइम टैनिस ग्रह के नए इन्वायरमेंट के अनुसार हमारे शरीर में जरूरी बदलाव करके हमें उस इन्वायरमेंट को अडैप्ट करने में मदद करने वाला था ताकि हमारा शरीर जल्द से जल्द टैनिस ग्रह के नए इन्वायरमेंट को अपना सके लेकिन मुझे लगता है कि हम मैंसे कुछ लोग वक्त से काफी पहले ही अपने स्लीपिंग पॉड से बाहर निकलाए होंगे और काफी समय तक स्पेशिप के इन्वायरमेंट में रहने के कारण उनके शरीर ने स्पेशिप के अंधेरे और मुश्किलों से भरे इन्वायरमेंट को ही अडेप्ट करना शुरू कर दिया होगा खाने की कमी की वज़ा से वे एक दूसरे को ही खाने लगे होंगे और इस तरह वे मुटेट होकर उन खुंखार प्राणियों में बदल गए होंगे ये सुनकर शेफ ने नाडिया की बात को काटते हुए कहा क्या तुम लोग सच में नहीं जानते कि यहां क्या हुआ था मैं तुम्हें बताता हूँ जो मैंने यहां आने वाले लोगों से सुना है इस पर सभी गौर से शेफ की बात सुनने लगे शेफ ने उन्हें दिवारों पर बनाए चित्रों को दिखाते हुए आगे बताया बात तब की है जब अलीसियम स्पेशिप को लाँच हुए साथ साल ही हुए थे उस वक्त फलाइट टीम फोर स्पेशिप को संभाल रही थी हाइपर स्लीप से जागे उन्हें एक साल हो चुका था हलकि उनमें पैंडोरम के सिंटम्स नजर आ रहे थे लेकिन अब तक वे अपना काम सही से कर रहे थे तभी एक दिन उन्हें प्रित्वी से एक वीडियो मैसेज मिला वो मैसेज प्रित्वी से भेजे जाने वाला आखरी मैसेज था क्योंकि फ्लाइट टीम को वो मैसेज मिलने तक पृत्वी का पूरी तरह से वजूद ही मिट चुका था मानव जाती का पूरी तरह अंत हो चुका था मैसेज में उनसे कहा गया कि अब सिर्फ अलीसियम स्पेशिप पर ही आखरी इंसान बचे हैं ये खबर सुनकर गैलो नाम की एक फ्लाइट टीम मेंबर को गहरा सदमा लगा जिससे पैंडूरम उस पर पूरी तरह से हावी हो गया उसके मन में ये बात घर कर गई कि पृत्वी के नस्ट होने का कारण इंसान और उनकी इंसानित ही है अगर इंसान प्रकृति के नियम से चलते अगर वे जानवरों की तरह ही रहकर एक दूसरे का शिकार करते और एक दूसरे को खाकर ही अपना पेट भरते तो ना पृत्वी पर इंसानों की आबादी बढ़ती और ना ही पृत्वी नस्ट होती गैलो को यकीन था कि टैनिस ग्रह पर बसने के बाद इंसान उसे भी प्रित्वी की तरह नस्ट कर देंगे इसलिए उसने टैनिस ग्रह पर पहुँचने से पहले इंसानों की इंसानित को खतम करने का ठान लिया ताकि इनसान टैनिस ग्रह पर जाकर जानवरों की तरह रहे और जिन्दा रहने के लिए एक दूसरे का ही शिकार करें इससे टैनिस ग्रह पर प्रित्वी की तरह आबादी नहीं बढ़ेगी अब प्रित्वी नहीं थी तो उसे रोकने के लिए कोई नियम या कानून नहीं थे वो हाइपर स्लीप में सो रहे साथ हजार लोगों के साथ जो चाहे वो कर सकता था उसके क्रू मेंबर्स ने जब उसका विरोध किया तो उसने उन्हें मौत के घाट उतार दिया उसके बाद गैलो ने स्लीपिंग पॉड में सो रहे लोगों को जगाना शुरू किया स्लीपिंग पॉड से बाहर निकल कर जो लोग पैंडोरम से जूज रहे थे गैलो ने उने ये कहकर अपनी बातों से बहकाया कि अब इस दुनिया में न तो कोई भगवान है और ना कोई कानून है इसलिए हम बिना डरे कोई भी हद पार कर सकते हैं हम एक नई दुनिया बना सकते हैं जहां हम जानवरों की तरह अपनी जिन्दगी जिएंगे जब एक इनसान दूसरे इनसान का शिकार करेगा तो प्रित्वी की तरह यहां आबादी कभी नहीं बढ़ेगी इस तरह गैलो ने उन्हें बहका कर शिप के एक बड़े हिस्से में कैध कर दिया ताकि वे एक दूसरे का शिकार करके एक दूसरे को खाने के लिए मजबूर हो जाएं इस तरह एक खूनी खेल की शुरुआत हुई गैलो ने सालों तक वो खेल खेला लेकिन फिर वो उस खेल से बोर हो गया और वापस जाकर अपने स्लिपिंग पॉड में सो गया लेकिन उसने जिस खूनी खेल की शुरुआत की थी वो उसके नींद में रहने के बाद भी चलता रहा जिससे वे लोग नर्भक्षी बन गए और उस खेल को ही अपनी जिंदगी मान कर एक दूसरे का शिकार करते रहे सालों तक शिकार करते हुए आज वही नर्भक्षी लोग खुंखार प्राणियों में बदल चुके हैं शेफ की बात खतम होते ही उस चेंबर से एक गैस निकली जिसके असर से बावर नाडिया और मैन बेहोश हो गए इसी दुरान दूसरी और पेटन के नाक से अचानक खून बहने लगा जिससे वो बेहोश हो गया लेकिन कुछी देर बाद वेंटिलेशन से आती कोई आवाज सुनकर उसे होश आ गया वो एक रॉड लेकर जब वेंटिलेशन में पहुँचा तब ही ट्यूब्स के बीच से एक निर्वस्त्र आदमी बाहर निकला वो आदमी कोई और नहीं बलकि वही गेलो था जिसने स्पेशिप में उस खूनी खेल की शुरुवात की थी गेलो का शरीर खून से सना था और वो पेटन से मदद की गुहार लगा रहा था गेलो की सचाई से बेखबर पेटन उसे वेंटिलेशन से बाहर ले आया उसके बाद पेटन ने गेलो से पूछा कि उसके साथ आखिर क्या हुआ था इस पर पहले तो गेलो ने पेटन को प्रित्वी के नश्ट होने की खबर दे दी और पेंडोरम उस पर हावी होने लगा लेकिन उसने किसी तरह खुद पर काबू कर लिया दूसरी ओर बावर नाडिया और मैन जब होश में आये तो उन्होंने देखा कि वे रस्यों से उल्टे लटके थे उन्हें लटकाने वाला शेफी था वे तीनों समझ चुके थे कि शेफ उन्हें खाने वाला है बावर ने उससे चिला कर कहा अगर हमने एक घंटे के अंदर शिप के रियक्टर को रिसेट नहीं किया तो स्पेशिप पूरी तरह बंद पढ़ जाएगी और हम सब के साथ तुम भी मारे जाओगे इस पर शेफ भी सोच में पढ़ गया उसने तुरंत उन तीनों को आजाद कर दिया उसने बावर की गंचीन ली और जल्दी उन तीनों को रियक्टर की तरफ ले जाने लगा आगे चलकर वे उस चेंबर में पहुँचे जहां स्पेशिप पर काम करने वाले लोगों की फैमिलीज को हाइपर स्लीप में रखा गया था लेकिन वे प्राणी उन में से जादतर लोगों का शिकार कर चुके थे वही नाडिया ने बावर से पूछा क्या तुम्हारी पतनी यहां है तभी बावर को याद आया कि उसकी पतनी तो स्पेशिप पर आई ही नहीं थी क्यूंकि वो प्रित्वी छोड़ कर नहीं जाना चाहती थी इसलिए बावर को अकेले ही स्पेशिप पर आना पड़ा बावर को ये सोचकर सदमा सा लगा कि प्रित्वी खत्म होने के साथ ही उसकी पतनी भी मर चुकी थी इसी दुरान बावर को पेटन की पतनी का स्लीपिंग पौड दिखा लिकिन वो स्लीपिंग पौड खाली था बद किस्मती से पेटन की पतनी भी उन पराणियों का शिकार बन चुकी थी उसे याद करते हुए अचानक बावर को पेटन से जुड़ी कुछ ऐसी बात याद आ गई जिससे उसके होशी उड़ गए वो बाकी लोगों के साथ जल्दी रियक्टर रूम में पहुँच गया लेकिन बदकिस्मती से रियक्टर तक पहुँचने वाले पुल के नीचे इतने में ही नाडिया तुरंत वहां से रियक्टर की ओर चली गई हालंकि उस रियक्टर को रिसेट करना सिर्फ बावर को ही आता था और बावर केवल उन प्राणियों के बीच से होकर ही रियक्टर तक पहुँच सकता था इसलिए बावर नीचे उतर कर दबे पाउं उन प्राणियों के बीच आ गया और वहां पड़ी उनकी खाल से खुद को ढख लिया ताकि उन प्राणियों को उसकी गंद ना मिल पाए बावर उनके उपर से रेंगता हुआ किनारे तक पहुँचा ही था कि तभी उधर शेफ का टॉर्च उसके हाथ से छूटकर उन प्राणियों के बीच गिर गया जिससे वे सारे प्राणी जाग गए लेकिन तब तक बावर रियक्टर तक पहुँच चुका था वही मैन ने पुल को नीचे गिराकर उन प्राणियों का ध्यान अपनी ओर खीच लिया और वहां से भागने लगा इसी बीच बावर और नाडिया को रियक्टर ठीक करने का समय मिल गया बावर ने जैसे ही रियक्टर को रिसेट किया उस रियक्टर से एक तेज उर्जा निकली जिसने रियक्टर के नीचे मौजूद प्राणियों को जला कर राख कर दिया रियक्टर ठीक हो जाने से पूरे स्पेशिप की बिजली वापस आ गई लेकिन अब भी वहां बहुत से प्राणि बचे हुए थे जो बावर और नाडिया का पीछा करने लगे वही मैन का भी एक प्राणि से सामना हो गया उन दोनों में घमसान युद छड़ गया लेकिन अंत में मैन ने उसे मार गिराया तभी मैन के सामने उन प्राणियों की एक बच्ची आ गई मैन उसे मासूम बच्ची समझ कर वहां से जाने ही वाला था कि तभी उस बच्ची ने अपने भाले से मैन की गरदन ही काट दी दूसरी और शेफ तेजी से अपनी जान बचा कर भाग रहा था बावर और नाडिया भी उसके पीछे ही थे लेकिन शेफ ने उन्हें रास्ते के बीच में ही कैद कर दिया और खुद वहां से भाग निकला इसी दोरान दूसरी और गैलो के नाक से भी खून बहने लगा था जिससे पेटन समझ गया कि गैलो भी पैंडोरम से जूज रहा है इसलिए उसने गैलो को बेहोश करने के लिए एक इंजेक्शन निकाल लिया लेकिन तभी गैलो ने उसे देख लिया और उन दोनों में हाथा पाई होने लगी आश्चर्यक की बात थी कि उन दोनों के हाथ पर बने टैटू के सीरियल नंबर एक ही थे अगले ही पल गैलो ने पेटन को ही वो इंजेक्शन लगा दिया वो इंजेक्शन लगाते ही अचानक गैलो वहां से गायब हो गया कि तभी उन्होंने किसी तरह रास्ते का दर्वाजा खोल लिया और वहां से भाग कर पेटन वाले कमरे तक पहुँच गये कमरे के अंदर आते ही उन्होंने देखा कि स्पेशिप के कंट्रोल रूम का दर्वाजा खुल चुका था ये देख बावर और नाडिया भी कंट्रोल रूम में आ गए लेकिन पेटन उन्हें कहीं नजर नहीं आया वही बावर कम्प्यूटर में ये डेटा कैलकुलेट करने लगा कि उन्हें पृत्वी से निकले कितने साल हुए हैं डेटा प्रोसेस हो ही रहा था कि तभी पेटन उन्हें एक कुरसी पर बैठा नजर आया हालंकि रियक्टर को ढूरते वक्त जब बावर ने पेटन की पतनी का स्लिपिंग पॉड देखा था तो उसी वक्त उसे पेटन और उसका परिवार याद आ गया था उसे पता चल चुका था कि अब तक वो जिसे पेटन समझ रहा था असल में वो कोई और ही था उसने उस बहरूपिय से पूछा कौन हो तुम इस पर उस बहरूपिय ने बताया कि वो और कोई नहीं बलकि कॉर्परल गेलो ही है वही गेलो जिसने स्पेशिप पर खूनी खेल की शुरुआत की थी उस वक्त गेलो जवान था वो सालों तक खूनी खेल खेलता रहा वक्त के साथ उसकी उम्र बढ़ गई लेकिन फिर वो उस खेल से बोर हो गया उसने स्लिपिंग पॉड में सोय असली लेफ्टिनेंट पेटन को मार दिया और लेफ्टिनेंट पेटन के कपड़े पहन कर उसी के स्लिपिंग पॉड में सो गया सालों बाद जब वो नीन से जागा तो वो सब भूल चुका था और खुद को लेटिनेंट पेटन ही समझ रहा था लेकिन फिर धीरे धीरे पेंडोरम उस पर हावी होने लगा जिससे उसे हैलुसिनेशन होने लगे उसके हैलुसिनेशन ने उसके बुरे विचारों को उसे जवान गेलों के रूप में दिखाया धीरे धीरे उसके बुरे विचार उस पर हावी होने लगे हालकि वो खुद को पेटन ही समझ रहा था इसलिए वो अपने बुरे विचारों से यानि की जवान गेलों से लड़ रहा था लेकिन अंत में उसके बुरे विचार उस पर हावी हो गए इसी के साथ उसे याद आ गया कि वो पेटन नहीं बलकि खुद गेलो ही है जो अब बुड़ा हो चुका है ये बात याद आते ही उसे अपने पूराने सारे बुरे काम भी याद आ गये उसने सोने से पहले जिस मकसद को अधूरा छोड़ा था उसे वो फिर से पूरा करने में लग गया गेलो की असलियत जानने के बाद बावर ने उससे पूछा कि वे लोग इस वक्त कहा हैं इस पर गेलो ने स्पेशिप के उपर की विंडो शेल्ड खोल दी जिसके बाद उन्होंने देखा कि वे जिस जगा पर थे वहाँ आसमान में कोई भी तारा नजर नहीं आ रहा था वहाँ केवल गहरा अंधेरा था उसे देख बावर को समझ आया कि वे लोग स्पेश में खो चुके हैं जिससे बावर की घबराट बढ़ गई और पेंडोरम उस पर भी हावी होने लगा ये देख गेलो ने बावर को भी उसी तरह अपनी बातों से बहकाना शुरू कर दिया जैसे उसने शुरूआत में पेंडोरम से जूज रहे लोगों को बहका कर उन्हें खुंखार बना दिया था लेकिन बावर गेलो की बातों में नहीं आया उसने गेलो को पीट पीट कर उसका मूँ बंद कर दिया इसी दोरान बावर और नाडिया ने देखा कि उनके स्पेशिप के ऊपर कुछ अजीब से जीव पानी में तैर रहे थे उसे देख वे समझ गए कि उनकी स्पेशिप स्पेस में नहीं बलकि पानी के नीचे है तब ही उनके कंप्यूटर ने कैलिकुलेशन पूरी कर ली जिसके मुताबिक उन्हें पृत्वी से निकले 923 साल बीच चुके थे इससे वे समझ गए कि उनकी स्पेशिप अपने तह समये 123 साल में ही टैनिस ग्रह पर आकर समंदर में लैंड हो चुकी थी जिसका मतलब था कि वे 800 सालों से टैनिस ग्रह पर ही थे दरसल स्पेशिप पर मौझूद वे प्राणी स्पेशिप के पैसेंजर्स नहीं थे बलकि उनके वंशज थे शुरुआत में वे पैसेंजर्स पैंडोरम की वज़ा से पागल होकर गेलो द्वारा सिखाया शिकार का खेल खेलने लगे थे उन्हें वो खेल सिखाकर गेलो तो दोबारा हाइपर स्लीप में चला गया था लेकिन नर्भक्षी बन चुके उन पैसेंजर्स ने उस खेल को जारी रखा उन्हें फीडिंग ट्यूब के जरीए दिये गए एंजाइम की वज़ा से उनका एवल्यूशन यानि की विकास तेजी से होने लगा पीडी दर पीडी जैसे जैसे उनका वन्ष आगे बढ़ा वे स्पेशिप के अंधेरे माहोल में ढलते चले गए अंधेरे की वज़ा से उनकी आँखों की रोशनी कम हो गई और उनकी सुनने और सूंगने की शक्ती तेज हो गई साथ ही शिकार करते रहने की वज़ा से उनकी शारिक क्षमताएं भी विक्सित हो गई आगे चलकर उन्होंने एक दूसरे के अलावा स्लिपिंग पॉड में मौजूद लोगों को भी खाना शुरू कर दिया इस तरह आज 923 साल बाद भी उन पैसेंजर्स के वनशज यानिकी वे खुंखार प्राणी लोगों का शिकार कर रहे हैं ये सारी सच्चाई जानकर पैंडोरम से जूज रहे बावर का दिमाग घूमने लगा उसे हैलुसिनेशन होने लगे जिससे उसे वे प्राणी अपने आसपास नजर आने लगे इसी दुरान मौका पाकर गैलो ने बावर पर हमला कर दिया ये देख नाडिया ने उसे बचा लिया और खुद गैलो के साथ भिड़ गई लेकिन गैलो ने नाडिया को मार कर दूर गिरा दिया और एक चाकू लेकर उसे मारने आगे बढ़ने लगा इसी बीच बावर को भ्रम हुआ कि एक प्राणी कमपार्टमेंट से बाहर निकल रहा है बावर ने अपनी गंद से उसे शूट कर दिया जिससे उस कमपार्टमेंट का लोहे का धकन उचल कर स्पेशिप के कांच पर जा लगा जिससे वो कांच तूट गया और स्पेशिप में पानी भरने लगा ये देख बावर नाडिया को लेकर तुरंत वहां से भागा और अपने स्लिपिंग पॉड में घोस गया लेकिन वहीं गैलो अपने स्लिपिंग पॉड तक पहुचने से पहले ही पानी में डूब गया और उसके साथ ही स्पेशिप पर बचे हुए सारे प्राणी भी पानी में डूब कर मारे गए बावर ने उसी वक्त अपने स्लिपिंग पॉड को एजेक्ट कर दिया जिससे वो पॉड लॉंच होकर पानी से सतह पर आ गया। पॉड से बाहर निकल कर उन्होंने अपने आसपास नजरें दोड़ाई। वे लोग अपने नए घर यानी की टैनिस ग्रह को देख रहे थे। इसी के साथ स्पेशिप में पानी भरने से उसमें एमर्जेंसी लॉंच स साथ मिलकर टैनिस ग्रह पर मानव जाती की एक नई शुरुवात करने निकल पड़े। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।